Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं एसएसटी के अंदर यूनिट फोर का नया टॉपिक पॉलिटी में लोकतंत्र में चुनाव व मतदाता जागरूकता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानना जरूरी है कि चुनाव क्यों आवश्यक है। तो क्यों आवश्यक है चुनाव? चुनाव या निर्वाचन जिसे इलेक्शन कहते हैं, लोकतंत्र का एक महत्वपूर्ण प्रोसेस होता है, प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा जनता यानी हम लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं। ठीक है, तो लोकतंत्र की स्थापना हेतु राज्य जो कल्याणकारी राज्य के लिए निर्णय प्रक्रिया में हमारी जनता की कितनी भागी, भागीदारी है, कितनी सहभागिता है, ये जानने के लिए क्या किया जाता है? चुनाव किया जाता है। ठीक है, इसीलिए चुनाव जो है वो आवश्यक होते हैं। निर्वाचन के दो तरीके होते हैं। ठीक है, चुनाव यानी निर्वाचन के दो तरीके होते हैं। वो क्या होते हैं? एक तो डायरेक्ट होते हैं और एक इनडायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष निर्वाचन, ये क्या होता है? सीधी भाषा में कि जब जनता यानी हम लोग अपना प्रतिनिधि जो है वह सीधे से चुनते हैं, यानी जनता अपना प्रतिनिधि डायरेक्ट चुनती है, प्रत्यक्ष चुनती है, तो वह होता है प्रत्यक्ष निर्वाचन। जैसे स्थानीय पदाधिकारी हैं, विधानसभा के सदस्य हैं या लोकसभा के सदस्य हैं, इनको हम डायरेक्ट चुनते हैं। ठीक है, इनका हम डायरेक्ट निर्वाचन करते हैं। लेकिन जहाँ पर जनता जो है वो अपने प्रतिनिधि चुन रही है, जैसे हम लोग अपने प्रतिनिधि चुन रहे हैं, हम लोग विधायक चुन रहे हैं, तो जो विधायक हैं वो आगे जाकर जो अपने प्रत्याशी को चुनते हैं, जैसे कि जनता जो है वो चुन रही है विधानसभा के सदस्य, विधायकों को चुन रहे हैं, और विधायक जो है वह राष्ट्रपति के निर्वाचन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यानी वह प्रत्याशियों को चुन रहे हैं, तो वह होता है इनडायरेक्ट इलेक्शन, अप्रत्यक्ष निर्वाचन। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए देखिए राष्ट्रपति, अब राष्ट्रपति के निर्वाचन में लोकसभा, विधानसभा और राज्यसभा, यहाँ के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो सभी राष्ट्रपति के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, और वहीं पर उपराष्ट्रपति जब इनकी बात होती है तो लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य जो हैं वो शामिल होते हैं। तो ये जो सभी सदस्य हैं इनको किसने चुना? इनको तो हमने चुना है, लेकिन हमने जिनको चुना है वो आगे जाके जो प्रत्याशियों को चुन रहे हैं, जिनका निर्वाचन में भागीदारी कर रहे हैं, तो इसे कहा जाता है इनडायरेक्ट इलेक्शन। ठीक है, वहीं राज्यसभा में विधानसभा के निर्वाचित सदस्य जो हैं वो शामिल होते हैं। विधान परिषद में यहाँ पर कौन होते हैं? यहाँ पर स्थानीय स्तर के पदाधिकारी, माध्यमिक स्तर के टीचर, राज्यपाल द्वारा मनोनीत, ठीक है, ये सभी होते हैं। तो आपने समझा कि प्रत्यक्ष निर्वाचन क्या होता है, जहाँ पर जनता जो है वो अपने प्रतिनिधियों को चुन रही है। अप्रत्यक्ष निर्वाचन क्या होता है, जहाँ जनता जो है वो प्रतिनिधियों को चुनती है और ये प्रतिनिधि आगे जाके प्रत्याशियों को चुनते हैं। तो ये हो गया अप्रत्यक्ष निर्वाचन।
तो हम कह सकते हैं कि प्रत्यक्ष निर्वाचन जो है उसका अर्थ होता है फर्स्ट पास्ट द पोस्ट, और अप्रत्यक्ष निर्वाचन का अर्थ होता है जैसे भारत में एकल संक्रमणीय मत प्रणाली प्रचलित है, ठीक है। अब एग्जाम्पल में देखिए मैंने लिखे हैं कि इजराइल, नीदरलैंड में पूरा देश जो है वो एक निर्वाचन क्षेत्र जो है वो माना जाता है। यहाँ पर पूरा देश जो है वो एक निर्वाचन क्षेत्र में बटा हुआ है। और इसके अलावा अर्जेंटीना, पुर्तगाल और अमेरिका, यहाँ पर विभिन्न निर्वाचन क्षेत्र हैं, ठीक है। अब चलिए निर्वाचन तंत्र को हम समझ लेते हैं कि कैसे कैसे निर्वाचन होते हैं। तो निर्वाचन दो तरीके से होते हैं, एक तो केंद्र स्तर पर होता है और राज्य स्तर पर होता है, ठीक है। अब देखिए केंद्र स्तर पर कौन करवाता है? केंद्रीय निर्वाचन आयोग। केंद्र स्तर पर निर्वाचन या चुनाव की प्रक्रिया का कार्य जो है वो करवाते हैं केंद्रीय निर्वाचन आयोग, जो कि अनुच्छेद 324 के अंतर्गत है। अब यहाँ पर याद रखने वाली बात है, अनुच्छेद 324 में केंद्रीय निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है। वर्तमान में आयुक्त कौन है केंद्रीय निर्वाचन आयोग के? सुनील अरोड़ा। तो विशेष तौर पर नाम याद रखना है। वर्तमान आयुक्त कौन है केंद्रीय निर्वाचन आयोग के? सुनील अरोड़ा। अब केंद्रीय निर्वाचन आयोग जो है वो जो वोट होते हैं उनका कार्य सौंपते हैं राज्य निर्वाचन अधिकारी को, ठीक है। ये प्रोसेस है केंद्र स्तर पर निर्वाचन की। तो जो केंद्रीय निर्वाचन आयोग के आयुक्त हैं वह कार्यभार सौंपते हैं राज्य निर्वाचन अधिकारी को। यह राज्य निर्वाचन अधिकारी जो है वह जिला निर्वाचन अधिकारी को कार्यभार सौंपते हैं वोट का, और उसके बाद जिला निर्वाचन अधिकारी मतदान दल को वोट कराने का कार्य सौंपते हैं। तो इस तरीके से ये प्रोसेस जो है वह चलता है। तो आपको याद रखना है, आपको सबसे पहले केंद्रीय निर्वाचन आयोग जो है वो जो वर्तमान में आयुक्त सुनील अरोड़ा जी हैं वह कार्यभार किसको सौंपेंगे? राज्य निर्वाचन अधिकारी को। उसके बाद जिला निर्वाचन अधिकारी को ये सौंपते हैं और लास्ट में मतदाता दल को वोट कराने का कार्य सौंपा जाता है। ये तो है केंद्र स्तर पर। अब राज्य स्तर पर, राज्य स्तर पर राज्य निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 243 के के अंतर्गत इसका गठन किया गया है, जो कि राज्य स्तर पर निर्वाचन करवाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने लिखा है केंद्रीय निर्वाचन आयोग के अधीन कर्मचारी। तो केंद्रीय निर्वाचन आयोग के अधीन कर्मचारी जो हैं वह भी यहाँ पर अपना सहयोग करते हैं। इसके अलावा राज्य स्तर पर निर्वाचन का कार्य होता है राज्य निर्वाचन आयोग का। इसका गठन किया गया अनुच्छेद 243 के के अंतर्गत। अब ये कैसे प्रोसेस है इसका? यह पंचायती राज में चुनाव और नगरीय संस्थाओं में चुनाव का कार्य करवाते हैं, ठीक। जैसे कि पंचायती राज में सरपंच का चुनाव होता है, ग्राम परिषद का होता है और जिला परिषद में होता है, ठीक है। वहीं नगरीय संस्थाओं में नगर पालिका, नगर परिषद और नगर निगम। तो यहाँ पर चुनाव की प्रक्रिया का जो कार्य है वो होता है राज्य निर्वाचन आयोग का अनुच्छेद 243 के के अंतर्गत।
चलिए, अब हमने दोनों तरीके से देख लिए कि केंद्रीय स्तर पर केंद्रीय निर्वाचन आयोग चुनाव की प्रक्रिया को करवा रहे हैं और राज्य स्तर पर करवा रहे हैं राज्य निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 243 के के अंतर्गत। केंद्रीय निर्वाचन आयोग जो निर्वाचन कराते हैं तो किस किस का करवाते हैं? राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा का, राज्यसभा का, विधानसभा का और विधान परिषद। इन सभी के निर्वाचन कराने का कार्य है केंद्रीय निर्वाचन आयोग का। संविधान का भाग पंद्रह, जिसमें अनुच्छेद 324 के अंतर्गत केंद्रीय निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है। अब यह गठन जो है वह कब किया गया? 25 जनवरी 1950। ठीक है, अब ये डेट आपको याद रखनी है कि 25 जनवरी 1950 को केंद्रीय निर्वाचन आयोग का गठन किया गया। इसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है और दो अन्य आयुक्त होते हैं। इनकी नियुक्ति कौन करता है? केंद्रीय निर्वाचन आयोग की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। ये हम पहले जान चुके हैं जब हमने क्वेश्चन आंसर सीरीज में राष्ट्रपति के बारे में पढ़ा था। इनका कार्यकाल जो है वह होता है छह वर्ष का या पैंसठ वर्ष की आयु, ठीक है, आयु तक। कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष का होता है या पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है। और इनको पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? इनको पद से हटाने की प्रक्रिया है जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जाता है उसी तरीके से केंद्रीय निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाया जाता है। और वहीं जो अन्य आयुक्त हैं, दो अन्य आयुक्त होते हैं, उनको हटाने के लिए मुख्य आयुक्त की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा इनको हटाया जाता है। ठीक है, तो जो अन्य आयुक्त हैं उनको हटाने की प्रक्रिया क्या है? उनको हटाने की प्रक्रिया है मुख्य आयुक्त की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। अनुच्छेद 243 के जो हमें पता है राज्य निर्वाचन आयोग है और अनुच्छेद 243 आई जिसमें राज्य वित्त आयोग का गठन किया गया है। तो ये दोनों मैंने साथ में इसलिए लिख दिए हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, 243 के जो है वह राज्य निर्वाचन आयोग है और अनुच्छेद 243 आई में राज्य वित्त आयोग का गठन किया गया है। वहीं अनुच्छेद 326 वयस्क मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है, जो कि इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के तहत किया गया था। ठीक है, पहले कितनी थी? पहले ये 21 वर्ष थी, लेकिन इकसठवां संविधान संशोधन के अंतर्गत उन्नीस सौ नवासी में जो आयु है, उम्र है, वह 18 वर्ष कर दी गई। तो ये भी चीज जो है वो आपको याद रखनी है क्योंकि हम चुनाव का चैप्टर पढ़ रहे हैं।
2013 ईस्वी से नोटा यानी नन ऑफ these above इसका उपयोग किया जाने लगा है। अब ये नोटा क्या होता है तो हम सभी जानते हैं कि जब हमें कोई भी प्रतिनिधि जो है वह पसंद नहीं आता है, यानी जो भी वोट के लिए खड़े हुए हैं यदि हमें वो पसंद नहीं है, हम उनको वोट नहीं देना चाहते हैं, तो हम नोटा को कर सकते हैं या नोटा का यूज कर सकते हैं। क्योंकि हम लोग वोट देने जाते हैं, जब हम देखते हैं वहां पर एक अलग से कॉलम जो है वो नोटा का भी होता है। तो याद रखना है कि यह प्रक्रिया दो सौ, दो हज़ार तेरह ईस्वी से ही उपयोग में लाई गई। 2014 ईस्वी से लोकसभा व समस्त विधानसभाओं में ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग किया गया। अब ये क्वेश्चन जो है वो आपके लेवल वन में पूछा गया था एक बार कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का उपयोग जो है वो कब से किया जाने लगा, तो यह 2014 ईस्वी से किया जाने लगा। 2019 ईस्वी से ईवीएम के साथ यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ वीवीपीएटी का भी उपयोग किया जाने लगा, voter verified paper audit trail. ठीक है, तो ये भी चीज आपको याद रखनी है। अब हमारा जो टॉपिक था एक मतदाता जागरूकता, चलिए इसे भी हम इसी में कर लेते हैं। कौन-कौन से जो फैक्ट हैं जो हमको याद रखने हैं। 2011 ईस्वी से 25 जनवरी को, हर 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। तो अब ये बिल्कुल याद रखने वाला फैक्ट है कि 25 जनवरी राष्ट्रीय मतदाता दिवस। ठीक है, तो आपके REET के एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है, तो 25 जनवरी से मनाया जाता है और 2011 ईस्वी से यह मनाया जाने लगा। प्रथम आम चुनाव में मतदान कितना हुआ था, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए थे, तो उस समय इक्यावन पॉइंट एक पाँच प्रतिशत मतदान हुए थे। वहीं अब हमारी सत्रहवीं लोकसभा है, वर्तमान में कौन सी लोकसभा है, सत्रहवीं। तो सत्रहवीं लोकसभा में चुनाव का जो मतदान है वो 69% हुआ है। 2019 में जो हमारी सत्रहवीं लोकसभा है उसमें चुनाव का मतदान जो, जो है वह 69% हुआ है। तो ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। 2009 ईस्वी में फोटोयुक्त वोटर आईडी का प्रारंभ जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 2010 द्वारा एनआरआई को मतदान का अधिकार। अब मतदाता की जागरूकता के लिए एक नई जो प्रक्रिया है वह भी अपनाई गई है, जो कि 2009 से, ठीक है, जो एनआरआई हैं, जो लोग भारत में नहीं हैं, तो उन लोगों के लिए वोट देने का अधिकार जो है वह भी प्रारंभ हुआ है, जिसमें एक आईडी जो है वो बनाई गई है, फोटोयुक्त वोटर आईडी, ठीक है, जिससे कि उनको भी मत देने का अधिकार प्राप्त हो सके। तो ये सभी कार्य जो है वो मतदाता के जागरूकता के लिए किए गए हैं। निःशक्त जनों के मतदान अधिकार व सुविधाओं हेतु 2016 ईस्वी में अधिनियम भी पारित हुआ है। सर्विस वोटर हेतु पोस्टल मत व प्रॉक्सी वोटिंग नए मतदाता हेतु, जो भी नए मतदाता होंगे उन्हें ई EPIC यानी ई मतदाता फोटो पहचान पत्र, वोटर कार्ड को डिजिटल भी किया गया है। तो पता है हमें कि हमारे वोटर कार्ड को डिजिटल भी किया गया है ताकि और मतदाता जो हैं वो जागरूक हों इसके लिए, क्योंकि कई बार जो मतदाता होते हैं वो इसमें रुचि नहीं दिखाते हैं, तो इसके लिए ये सभी प्रक्रियाएं जो है वो अपनाई गई हैं। चलिए आज हमने ये टॉपिक कंप्लीट किया, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you.